हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम doctor B R Ambedkar university Delhi के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज एडमिशन के बारे में बात करने वाले हैं। बी आर Ambedkar University में जो एडमिशन होंगे वो आपके CUET के थ्रू होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कौन-कौन से कोर्सेज अंडर ग्रेजुएट लेवल पर ये यूनिवर्सिटी ऑफर करती है और इसमें एडमिशन के लिए eligibility criteria plus CUET में आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट देने हैं सो that आप इसमें एडमिशन के लिए एलिजिबल होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों, अगर आप C B S E class eight से क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट हो तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए एक लर्निंग फेस्टिवल स्टार्ट कर रहा है, जिसमें आप 45 दिन का सब्सक्रिप्शन सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपये में ले सकते हैं। इस सब्सक्रिप्शन के बहुत से फ़ायदे हैं जो मैं आपको गिनवाना चाहता हूं, जिसमें आपको अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स के साथ लाइव क्लासेस देखने को मिलेंगी। आप ट्वेंटी फोर इंटू सेवन उनसे अपने डाउट पूछ सकते हो। आपकी C B S E board exam preparation से रिलेटेड कोई डाउट है वो आप पूछ सकते हो। इसके अलावा आप अपनी काउंसलिंग कर सकते हो, लाइक आप क्लास ट्वेल्थ के बाद कौन सा कोर्स करना चाहते हो, उस पर्टिकुलर कोर्स में इनरोल करने के लिए आपको जो भी काउंसलिंग चाहिए उसमें आप पार्टिसिपेट। और हाँ, इसमें शेड्यूल का बहुत अच्छी चीज़ है कि आप जिस भी शेड्यूल में सूटेबल हो, लाइक आप स्कूल से घर आते हो, जिस भी टाइम आप फ्री रहते हो उस टाइम आप अपने डाउट पूछ सकते हो। कोई लैंग्वेज बैरियर नहीं है, इंग्लिश में, हिंदी में या किसी और लैंग्वेज में भी आप अपने डाउट इसमें पूछ सकते हो। आपको सिर्फ मोबाइल फ़ोन चाहिए अपने डाउट पूछने के लिए, तो आप मोबाइल फ़ोन की कनेक्टिविटी की मदद से अपने जो डाउट हैं अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर के साथ वो पूछ सकते हो। इसमें आपके लाइव टेस्ट भी होंगे, मॉक टेस्ट भी होंगे, जिस मॉक टेस्ट के थ्रू आप अपनी परफॉर्मेंस को इवेलुएट कर सकते हो, बिकॉज और भी स्टूडेंट हैं और भी कैंडिडेट हैं जो आपके साथ साथ लाइव मॉक टेस्ट दे रहे होंगे, जिनके साथ आप अपनी परफॉर्मेंस को इवेलुएट भी कर सकते हो, अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। और साथ साथ जो भी आप कोर्स परचेज़ करोगे उसका लर्निंग मटेरियल पीडीएफ फॉर्मेट में भी आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसके अलावा आपकी डिटेल एनालिसिस, आपके परफॉर्मेंस की डिटेल एनालिसिस, डिटेल रिपोर्ट भी आपको दी जाएगी। ये सब बेनिफिट आपको मिलेगा अनअकैडमी के लर्निंग फेस्टिवल में, जो कि सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपये का है। और हाँ, अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हो AMEEN10 तो आपको 10% का एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। उस एडिशनल डिस्काउंट की मदद से ये जो कोड है, ये जो सब्सक्रिप्शन है, ये दो सौ सत्तर रुपये का आपका हो जाता है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इनरोल कर सकते हो। Thank you. तो हम आ गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर आप जब वेबसाइट पर आओगे तो आपको जो CUET का लिंक है डायरेक्टली वो इसी वेबसाइट पर भी दे रखा है, लेकिन हम इस वीडियो में बात करेंगे अपार्ट फ्रॉम CUET कि इसमें कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं और उसमें CUET के लिए आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट देने हैं सो that आप उन पर्टिकुलर कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हो। तो ये UG admission website है, इसमें आपको चार अलग-अलग पीडीएफ मिलेंगी। ये CUET का पब्लिक नोटिस है जो कि एनटीए की वेबसाइट पर आया था।
और इसके अलावा ये बताया जा रहा है कि हमारे जो एडमिशन होंगे वो CUET के थ्रू होंगे, उसकी इन्फॉर्मेशन इसमें दी जा रही है। हम इस वाले पीडीएफ की बात करेंगे जिसमें आपकी एलिजिबिलिटी भी आ जाएगी और जो फर्दर इन्फॉर्मेशन है कि CUET में कौन से सब्जेक्ट आपको देने हैं उसकी भी इन्फॉर्मेशन आपको इस प्रोस्पेक्टस में देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी की बात करें। देखिए, अंबेडकर यूनिवर्सिटीज़ में टोटल सत्रह कोर्सेज़ हैं जिसमें आप लोग देख सकते हो बीबीए हो गया। बीबीए के अलावा बीए आप कर सकते हो किस किस में, ग्लोबल स्टडीज़ में कर सकते हो, सस्टेनेबल अर्बनिज्म में कर सकते हो, सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़ में कर सकते हो, लॉज एंड पॉलिटिक्स में कर सकते हो, हिंदी में बीए कर सकते हो, बीए ऑनर्स, इकोनॉमिक्स ऑनर्स कर सकते हो, हिस्ट्री ऑनर्स कर सकते हो, साइकोलॉजी ऑनर्स कर सकते हो और BA honours social science and humanities कर सकते हो। इसके अलावा आप बीए ऑनर्स इंग्लिश कर सकते हो, बीए ऑनर्स मैथमेटिक्स भी आप कर सकते हो, सोशोलॉजी ऑनर्स कर सकते हो। इसके अलावा वोकेशनल में कुछ कोर्सेज हैं जिसमें आपका टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी है, रिटेल मैनेजमेंट है, early childhood care management and entrepreneurship है और आपका अकाउंटिंग एंड फाइनेंस कोर्स है। तो इस टोटल सत्रह कोर्सेज ऑफर करती है यूनिवर्सिटी। अगर हम बात करें पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो मेनली ज़्यादातर कोर्सेज़ की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेम है और वो क्राइटेरिया क्या है कि क्लास ट्वेल्थ आपकी पास आउट होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, उसमें आपके 50 परसेंट मार्क्स एटलीस्ट होने चाहिए। ये बेसिक क्राइटेरिया है CUET में अपीयर होने के लिए। और इन 50 परसेंट के क्राइटेरिया में 5 परसेंट का रिलैक्सेशन है S C S T, P W D और दिल्ली ओबीसी कैंडिडेट के लिए। चूँकि ये यूनिवर्सिटी स्टेट यूनिवर्सिटी है तो ओबीसी का जो रिजर्वेशन है वो सिर्फ दिल्ली के कैंडिडेट्स को मिलता है, यानी कि इसमें अगर 50 परसेंट है तो पचा-, पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन आपको इसमें परसेंटेज में देखने को मिलेगा। और इन सभी कोर्सेज में जो एडमिशन होंगे वो CUET के बेसिस पर होंगे। अब कुछ ऐसे मैं स्पेसिफिक कोर्सेज आपको बता देता हूँ। वैसे तो जनरल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है, सभी का कोर्सेज का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेम है, लेकिन कुछ कुछ कोर्सेज में कुछ स्पेसिफिक क्राइटेरिया है जो मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे सबसे पहले इकोनॉमिक्स ऑनर्स का आप थोड़ा सा समझिए। इकोनॉमिक्स ऑनर्स में ये लोग बोल रहे हैं कि हाँ जी पचास परसेंट मार्क्स लाओ अपने आप क्लास ट्वेल्थ में और with at least passing marks in mathematics, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स होना ज़रूरी है अगर आप इकोनॉमिक्स ऑनर्स में एडमिशन लेना चाहते हो Ambedkar University में, तो क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स सब्जेक्ट आपने पढ़ा होना चाहिए। अब वो CUET में देना है मैथ्स या नहीं देना, उसकी बात हम थोड़ी देर में करने वाले हैं। का एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया है, जनरल तो आपको पचास परसेंट लाने ही लाने हैं। इसके अलावा आपको इंग्लिश सब्जेक्ट में as an individual sixty five percent marks लाने हैं, यानी कि ऑब्वियसली क्लास ट्वेल्थ में हिंदी होनी चाहिए। तो इसका भी कुछ स्पेसिफिक क्राइटेरिया है जो मैं आपको बता चुका हूँ।
इसी तरह से बीए ऑनर्स मैथमेटिक में देख लेते हैं। बीए ऑनर्स मैथमेटिक में भी आपको जनरल 50 परसेंट चाहिए ही चाहिए। Apart from that mathematic class twelfth में होना मैंडेटरी है और उसमें 65 परसेंट मार्क्स एटलीस्ट आपके होने चाहिए बीए ऑनर्स मैथमेटिक के लिए। तो ये कुछ कुछ दो तीन कोर्सेज में कुछ स्पेसिफिक क्राइटेरिया था इकोनॉमिक्स ऑनर्स या मैथमेटिक ऑनर्स में या इंग्लिश ऑनर्स में, बाकी सबका क्राइटेरिया सेम है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, क्राइटेरिया की ही बात हो रही है तो तो जो वोकेशनल कोर्सेज इस यूनिवर्सिटी के ब्राउज़र में लिखे हुए हैं उसमें भी क्राइटेरिया सेम है कि क्लास ट्वेल्थ में क्लास ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, लेकिन इसमें मार्क्स का क्राइटेरिया नहीं है। तो इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि वोकेशनल कोर्सेज में एडमिशन के लिए आपको सिर्फ क्लास ट्वेल्थ में पास आउट होना कंपलसरी है, बाकी फिर आपका CUET में आप लोग अपियर होगे। तो ये तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात हो गई। अब हम बात कर लेते हैं कि यार एक्चुअल में CUET जो आप दोगे उसमें आपको किन किन पेपर्स का एग्जाम देना है कोर्सेज वाइज, वो भी हम बात कर लेते हैं। तो पहले बीबीए की बात करते हैं। तो बीबीए में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो सिंपली आपको सिर्फ सेक्शन थ्री देना है जनरल टेस्ट CUET में, तो आप बीबीए एडमिशन के लिए एलिजिबल रहोगे Ambedkar University में। ग्लोबल स्टडीज़ के लिए आपको सेक्शन वन ए में से कोई भी लैंग्वेज देनी है, प्लस सेक्शन टू में से आपको कोई भी तीन डोमेन देने हैं। सेक्शन वन ए में कौन कौन सी लैंग्वेजेस हैं वो आपको कैसे पता चलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये जो हम Ambedkar University की वेबसाइट है, ऊपर आप लोग देखोगे CUET का पब्लिक नोटिस आया हुआ है। इस पब्लिक नोटिस को डाउनलोड कर लेंगे। ये नोटिस वही है जो एनटीए ने रिलीज़ करा था अपने फरवरी या मार्च के मंथ में, तो ये वही नोटिस है, कोई अलग से नोटिस नहीं है, ठीक है। तो ये नोटिस ऑल दो डाउनलोड नहीं करना, सॉरी, आपको ये नीचे वाला नोटिस डाउनलोड करना है, एडमिशन प्रोसीजर वाला। तो इस इस नोटिस में आप लोग देख सकते हो सेक्शन वन ए में कौन कौन सी लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, और सेक्शन वन बी में कौन कौन सी लैंग्वेजेस हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपना जो भी डोमेन वगैरह है वो चूज़ करोगे, ठीक है। नीचे और मैं स्क्रॉल करूँगा तो आपको लैंग्वेजेस का ऑप्शन और जो भी चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। ये देखिए लैंग्वेजेस कौन कौन सी हैं, तो इसके अकॉर्डिंगली आप आपका आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसमें आपका section one A, section one B और सेक्शन टू के डोमेन सारे जितने हैं वो दिख जाएंगे, ठीक है। तो ग्लोबल स्टडीज़ की हम बात कर रहे थे। ग्लोबल स्टडीज़ में आप सेक्शन वन ए में से कोई एक लैंग्वेज प्लस तीन सब्जेक्ट आप डोमेन के दोगे सेक्शन टू में से। और सस्टेनेबल अर्बनिज्म का भी सेम क्राइटेरिया है, ठीक है, तो इसको हम बार बार डिस्कस नहीं कर रहे हैं। BA social science and humanities का भी सेम क्राइटेरिया है, कोई भी एक लैंग्वेज प्लस आपको कोई तीन डोमेन देने हैं। बीए लॉ एंड पॉलिटिक्स का भी सेम क्राइटेरिया है। बीए ऑनर्स हिंदी का क्राइटेरिया समझ लीजिए क्या है, आपको सेक्शन वन ए में से हिंदी का पेपर देना है और सेक्शन टू में से आपको कोई तीन डोमेन देना है, ठीक है। याद रखिए हिंदी ऑनर्स के लिए आपको सेक्शन वन ए में से हिंदी का एग्ज़ाम देना है, कोई भी लैंग्वेज नहीं चलेगी यहाँ पे, हिंदी का ही आपको एग्ज़ाम देना है जो यहाँ पर लिखा हुआ है, प्लस तीन डोमेन आप सेक्शन टू में से दे सकते हो। इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लिए आपको सेक्शन टू देना है, कोई भी तीन डोमेन। इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लिए कोई लैंग्वेज नहीं मांग रहे हैं, सेक्शन टू में से कोई तीन डोमेन आपको देने हैं।
हिस्ट्री ऑनर्स के लिए आपको सेक्शन थ्री देना है जनरल टेस्ट, ठीक है। हिस्ट्री ऑनर्स के लिए सेक्शन थ्री देना है जनरल टेस्ट। और साइकोलॉजी के लिए आपको सेक्शन वन ए में से कोई लैंग्वेज देनी है और सेक्शन टू में से कोई भी तीन डोमेन दे देने हैं। B A honours social science and humanities के लिए कोई एक लैंग्वेज सेक्शन वन ए में से देनी है, प्लस सेक्शन टू में से आपको कोई भी तीन डोमेन दे देने हैं। इसके बाद इंग्लिश ऑनर्स में आपको सेक्शन वन ए में से इंग्लिश का टेस्ट देना ही देना है, कोई भी लैंग्वेज नहीं, सिर्फ इंग्लिश चलेगी। इसके अलावा सेक्शन टू में से कोई भी तीन डोमेन आप दे सकते हो। मैथमेटिक के लिए आपको सेक्शन टू में से मैथमेटिक देना है और कोई भी तीन अदर सब्जेक्ट आप दे सकते हो, यो या तो सेक्शन टू में से हो सकते हैं या सेक्शन वन ए में से हो सकते हैं। सोशोलॉजी ऑनर्स के लिए कोई भी एक लैंग्वेज सेक्शन वन ए में से और तीन डोमेन आपको सेक्शन टू में से देने हैं। इसके अलावा वोकेशनल स्ट्रीम में जितने भी कोर्सेज हैं आपका, चाहे वो टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी हो, चाहे वो रिटेल मैनेजमेंट हो या फिर अर्ली चाइल्डहुड केयर हो, तो आपको जनरल टेस्ट देना है, इसके थ्रू आप एलिजिबल हो जाएगा। और बस यही सब प्रोसीजर है दोस्तों। आपको Ambedkar University की वेबसाइट पर सिर्फ एलिजिबिलिटी चेक करनी है या फिर वो आप CUET की वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हो। बाकी फॉर्म जो आपको भरना है वो सिर्फ CUET की वेबसाइट पर आप जाकर भरोगे, जिसका मैं वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आपको CUET का एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, उसके बाद की प्रोसीजर जो होगा वो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर होगा, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम के बाद ही दी जाएगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए तो जल्द से जल्द आप CUET का फॉर्म भर दीजिए। तो अभी के लिए वीडियो में इतना ही। कुछ क्वारीज हों तो कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। Thank you.